हेलो स्टूडेंट, आज हम सभी हिंदी काव्य खंड के अंतर्गत पाठ एक कबीर दास के पद का अध्ययन करेंगे। अध्ययन से पूर्व आइए हम कवि का जीवन परिचय प्राप्त करते हैं। कबीर कबीर दास का जन्म उत्तर प्रदेश के लहरतारा किंवदंतियों के अनुसार, यानी कहीं पे ये प्रमाणित नहीं है, किंवदंती यानी लोगों के द्वारा कहा गया है, ये प्रचलित है कि इनका जन्म तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में वाराणसी के उत्तर प्रदेश के लहरतारा नामक स्थान पे हुआ था। कबीरदास ने स्वयं को काशी का जुलाहा कहा है। ये अपने व्यवसाय के बारे में बताते हैं कि जुलाहे परिवार से थे, यानी इनके अगर जन्म की बात करें तो किंवदंती के अनुसार, लोगों की मान्यता के अनुसार तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में वाराणसी उत्तर प्रदेश के लहरतारा नामक स्थान पे हुआ था। और इनके अगर पारिवारिक पृष्ठभूमि की बात करें तो कबीरदास ने स्वयं स्वीकार किया है कि वह जुलाहे परिवार से हैं। अपनी शिक्षा दीक्षा के बारे में कहे हैं कि मस कागज छुयो नहीं, कलम गयो नहीं याद। वो कहते न तो मैंने कभी कागज को छुआ है न कलम को पकड़ा है। लेकिन एक बड़ी बड़ी उपलब्धि इनकी है, ये खुद अनपढ़ हैं लेकिन इन पे लोग रिसर्च करते हैं, इन पे शोध कार्य करते हैं और उच्च शिक्षाओं में जाते हैं, उच्च शिक्षण संस्थाओं में प्रोफेसर जो है बनते हैं, पीएचडी की उपाधि धारण करते हैं। कबीरदास कहते हैं कि जो भी उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ है वह देशाटन से हुआ है। देशाटन सभी शिक्षाओं की पिटारी है। कहते हैं मुझे सत्संग से ज्ञान प्राप्त हुआ है। इस बात को तुलसीदास ने भी स्वीकार किया है। बिन सत्संग विवेक न होई, राम कृपा बिन सुलभ न सोई। कहते हैं बिना सत्संग के ज्ञान नहीं होगा। ये और ये ज्ञान, ये सत्संग कब होगा? जब ईश्वर की कृपा होगी। कहते हैं कि मैं कहता आंखन देखी। कहते हैं मुझे सत्य का साक्षात्कार है, मैंने जो भी कहता हूँ आंखों देखी कहता हूँ, तू कहता कागज की लखी। अन्य लोगों को कहते हैं कि आप सभी जो कागज पुराणों में ग्रंथों में लिखा है आप उसकी बात करते हैं, लेकिन मैं जो कुछ भी कहता हूँ वह आंखों देखी कहता हूँ। इनकी देवासान, इनकी मृत्यु बस्ती के निकट मगहर में हुई, ये भी एक मान्यता है। वह जीवन भर काशी में रहे, लेकिन काशी में मरना एक उत्सव है। लोग कहते हैं स्वर्ग की प्राप्ति होती है, लेकिन दुनिया को दिखाने के लिए वो अंत समय में मगहर में चले गए। अगर कबीरदास की रचनाओं की बात करें तो इनका बीजक जो ग्रंथ है, एक पुस्तक है जो तीन भाग साखी शब्द रमैनी से द्वारा संकल्पित है, जो हम सभी यहाँ पे पढ़ेंगे उसी का एक अंश है। अगर इनके साहित्यिक परिचय की बात करें तो कबीरदास जी भक्ति काल के निर्गुण काव्यधारा के ज्ञानाश्रयी शाखा के प्रतिनिधि कवि हैं। हिंदी के मध्यकाल को हम भक्ति काल जो कहते हैं, ये भी दो भागों में बटा है। एक सगुण भक्ति धारा जिसकी दो शाखाएं हैं, राम भक्ति धारा, कृष्ण भक्ति धारा। निर्गुण जिसके कबीरदास जी हैं, ये भी दो भागों में बटा है, ज्ञानाश्रयी यानी जो ज्ञान के द्वारा ईश्वर की प्राप्ति करना चाहते हैं। दूसरा भाग है प्रेमाश्रयी जिसके प्रतिनिधि कवि मलिक मोहम्मद जायसी हैं, वो प्रेम के द्वारा ईश्वर को प्राप्त करना चाहते हैं। लेकिन कबीरदास जी ज्ञानाश्रय शाखा के हैं, ज्ञान के द्वारा ईश्वर को प्राप्त करने की चेष्टा करते हैं। नाइन्थ में इसका आप एक उदाहरण भी देखे होंगे, संतो भाई आई ज्ञान की आदि कहते हैं। जब ज्ञान की आदि आती है तो हमारे चच खुल जाते हैं और ईश्वर का साक्षात्कार हो जाता है। आइए अब इनकी हम पंक्तियों को देखते हैं और कबीरदास के मनोभावों का जानने का हम सभी प्रयास करते हैं। कबीरदास ने जो है हमारे पाठ्यक्रम में कबीरदास के दो पदों को पढ़ना है। प्रथम पद में उन्होंने ईश्वर के स्वरूप को बताने का प्रयास किया है और दूसरे पदों में बाह्य आडंबर, यानी बाह्य आडंबर में किस तरह हम फंस जाते हैं, बाह्य आडंबर से मुक्ति पाने के लिए वह दुनिया को बताते हैं कि बाह्य आडंबर में अगर फंसेंगे तो आप ईश्वर का साक्षात्कार नहीं कर पाएँगे। बाह्य आडंबरों को त्यागना होगा और ईश्वर के वास्तविक स्वरूप क्या है ये बताने का प्रयास कबीरदास ने ये किया हुआ है। इनके दोनों पदों में हम देखेंगे। प्रथम पद में कबीरदास ने ये बताया है कि हम तो एक एक कर जाना। कबीरदास जी कहते हैं कि हमने जिस ईश्वर का साक्षात्कार किया है वह ईश्वर एक है। ईश्वर के उस स्वरूप से साक्षात्कार किया है जो एकात्म है, यानी एक ही है। अगली पंक्तियों में कहते हैं दो ही कहे तिनी दोजक जिन नहीं पहचाना। वो कहते हैं जो ईश्वर को दो कहता है, ईश्वर के अनेक स्वरूपों के बारे में कहता है, वह ईश्वर को जानता ही नहीं। दो ही कहे तीनों दोजक, वो दोजक अगर नर्क को कहते हैं, जो ईश्वर को दो कहता है वो दोजक में जाएगा, नर्क में जाएगा। वह ईश्वर के असली स्वरूप को नहीं पहचानता है, जिन नहीं पहचाने। हम तो एक एक कर जाना। कबीरदास जी कहते हैं हमने जिस ईश्वर का साक्षात्कार किया है वह ईश्वर एकात्म है, एक है। कहते हैं जो ईश्वर को दो कहता है वह ईश्वर के स्वरूप को नहीं जानता है। ऐसा कहने वाले अगर नर्क है, दोजक है तो दोजक में जाएँगे। जो दो ही कहे तिने को दोजक जिन नहीं पहचाना। ईश्वर को एकात्म होने के लिए ईश्वर के एक स्वरूप है, ईश्वर एक है। कबीरदास जी उदाहरण देते हैं, पहला उदाहरण देते हैं एक है पवन, एक ही पानी, एक ही जोत समाना। कबीरदास जी कहते हैं जिस प्रकार पवन एक है, पवन का स्वरूप देश काल परिस्थितियों में परिवर्तित नहीं होता है, चाहे वो एशिया में हो चाहे यूरोप में है। अगर एशिया में, भारत में अगर इस हवा का स्वरूप अदृश्यमान है तो यूरोप में, अमेरिका में भी हवा अदृश्य ही होगा। हवा केवल महसूस अगर भारत में होता है तो रूस, रसिया, जापान, चीन किसी भी देश में जो हवा का अदृश्य ही रूप होगा। जैसे हवा का पूरे विश्व में, पूरे विश्व में एक स्वरूप है, जैसे पानी स्वादहीन गंधहीन देश काल परिस्थितियों में परिवर्तन नहीं होता है, पानी का एक स्वरूप होता है। जिस प्रकार प्रकाश का एक स्वरूप होता है, ठीक उसी प्रकार भी चाहे वो कोई भी देश काल, कोई भी परिस्थिति हो, ईश्वर भी पूरे संसार में एक ही जैसा है, एकात्म है, हर जगह उसी का अंश है। ईश्वर को एकात्म, ईश्वर का प्रथम उदाहरण देते हैं, एक है पवन, एक ही पाना, पानी, एक ही ज्योत समाना, एक ही प्रकार का पवन है, एक ही प्रकार की पानी है और एक ही प्रकार की जिस प्रकार ज्योति है, वैसे ईश्वर का भी एक ही प्रकार का स्वरूप है। आगे कहते हैं जैसे कुंभकार, ये जैसे कुंभकार एक ही खाक गढ़े सब बांडा, एक ही कोहरा साना। जैसे एक प्रकार, एक ही कुंभकार एक ही प्रकार की मिट्टी से विविध प्रकार के बर्तनों का निर्माण करता है। जैसे दिए बना देता है, उसे कलश बना देता है, सुराही बना देता है, बड़े घड़े बना देता है, लेकिन बनाने में सभी प्रकार एक ही प्रकार की मिट्टी का और एक ही द्वारा व्यक्ति यानी एक ही कुंभकार दिया भी बनाता है, एक ही कुंभकार जो कलश भी बनाता है, एक ही जो कुंभकार घड़ा बनाता है, सुराही बनाता है, वैसे ईश्वर भी एक है और एक ही प्रकार के तत्वों से सभी जीवों की रचना करता है। एक ईश्वर है, चाहे वो छोटा जीव है, चाहे वो चींटी हो, चाहे वो हाथी हो, सभी के एक ही प्रकार के तत्व से ईश्वर ने निर्माण किया है। जैसे सभी जीव एक ही प्रकार के तत्वों से और एक ही प्रकार के जो है ईश्वर द्वारा बनाए गए हैं, इस बात की पुष्टि करते हैं। जैसे कुंभकार एक ही मिट्टी से विविध प्रकार के बर्तन बनाता है, वैसे ईश्वर भी एक ही प्रकार के तत्वों से सभी जीवों की रचना करता है। तुलसीदास ने भी अपने जो है ग्रंथ में ये बताने का प्रयास किया है कि ईश्वर जो है पांच तत्वों से हमारे शरीर की रचना ईश्वर करता है। क्षिति जल पावक गगन समीरा, पांच तत्व यह रचित शरीरा। कहते हैं क्षिति जो है क्षिति, जल, आकाश, वायु और मिट्टी, हवा, ये सबसे हमारे शरीर का पांच तत्वों से निर्माण होता है और अंत में शरीर हमारा पांच तत्वों में विलीन हो जाता है। कबीरदास जी भी कहते हैं एक ही प्रकार की मिट्टी से, एक ही प्रकार के तत्व से ये जो कुंभकार है यानी ईश्वर सभी छोटे बड़े जीवों की रचना करता है। दूसरे उदाहरण देते हैं। तीसरे उदाहरण में कहते हैं कि जैसे बाड़ी काष्ठ की काटे अगिन न काटे कोई, जैसे कहते हैं कि जो लकड़ी को व्यक्ति काट सकता है, लकड़ी के टुकड़े कर सकता है, लेकिन लकड़ी में निहित ऊर्जा को नहीं काट सकता। एक बहुत बड़ा दार्शनिक बात कहते हैं, कहते हैं कि जैसे बाड़ी काष्ठ की काटे अगिन न काटे कोई, जैसे बड़ी लकड़ी को तो काट सकता है लेकिन लकड़ी में निहित ऊर्जा को नहीं काट सकता, उसके अंदर निहित जो ईंधन होता है, ज्वलनशीलता को नहीं काट सकता। व्यक्ति ऐसे संसार में हम जीवों के शरीर को नष्ट कर सकते हैं, लेकिन उसके जो शरीर में बैठा हुआ अंतर्मन जो ईश्वर का स्वरूप है उसे समाप्त नहीं किया जा सकता है। एक बहुत बड़ा उदाहरण, जैसे लकड़ी के आप कितने छोटे टुकड़े कर दें लेकिन उसके अंदर के ईंधन को आप निकाल नहीं पाएंगे, काट के निकाल नहीं पाएंगे। वैसे कबीरदास जी कहते हैं कि ईश्वर जो है हर तत्वों में मौजूद है। आप तत्वों को काट भले सकते हैं, विखंडित कर सकते हैं, लेकिन ईश्वर के तत्व को अलग नहीं कर सकते हैं। कहते हैं कबीरदास जी, सब घटी अंतर, घटी मतलब तत्व में, अंतर माने अंदर, तू ही व्यापे धरे स्वरूप सोई। विविध प्रकार के रूप धर के संसार के सभी तत्वों में तुम ही मौजूद हो। हिरण्यकश्यप ने अपने पुत्र प्रहलाद से पूछा था कि बताओ तुम्हारा ईश्वर कहाँ है। प्रहलाद ने बताया था कि हर जगह ईश्वर है। कहा हर जगह है तो दिखाओ, इस खम्बे में भी तुम्हारा ईश्वर है। प्रहलाद ने कहा हम में तुम में खड़ खम्बे घट घट व्यापी राम, कि हमारे में आप में और इस खम्बे में भी ईश्वर का रूप है। हिरण्यकश्यप ने गधे से प्रहार किया और खम्बे से ईश्वर के स्वरूप का जो अवतरण हुआ, ईश्वर उसमें से दिखाई दिए। इसी प्रकार कबीरदास जी भी कहते हैं, सब घटी सभी प्रकार के तत्व में अंतर माने अंतर, तू ही व्यापक धरे स्वरूप सोई, विविध प्रकार के रूपों को धारण करके सभी तत्वों में आपकी मौजूदगी है। कबीरदास जी एक फिर दार्शनिक बात कहते हैं, कहते हैं माया देख जगत लुभाना काहे ने नरगमा। माया सांसारिक वस्तुएं जो हमें आकर्षित करती रहती हैं, धन संपदा ये हमें आकर्षित करती हैं। कहते इस माया को देखकर संसार के लोग लोभित हो जाते हैं, संसार के लोग लोभ में आ जाते हैं, क्योंकि माया का दो काम है, एक जो है सत्य पे पर्दा डालना, माया का काम है सत्य पे पर्दा डाल देना और उस पर्दे पे झूठी वस्तुओं को दिखाना। जैसे एक उदाहरण आपको देना चाहेंगे कि जैसे हम स्वप्न की अवस्था में हैं और रसगुल्ला खा रहे हैं, लेकिन स्वाद भी मिलेगा, आनंद भी मिलेगा, लेकिन जैसे ही हमारा सपना टूट जाएगा हम कहेंगे तो झूठ है। हम सपने में देखते हैं पहाड़ से गिर रहे हैं, हमारी मृत्यु हो जाएगी। सपने में देखते हैं हम असफल हो गए, फेल हो गए, बड़ा विलाप करते हैं, लेकिन जैसे सपने की तंत्रा से टूटते हैं लगता है तो असत्य है। वैसे ही माया है, संसार मेरा घर, मेरा अपना, मेरी वस्तु, मेरा धन, लेकिन जैसे माया की तंत्रा से टूटता है, शरीर को छोड़ता है, कहता है तो सब सपना है। ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या जी वही ब्रह्म ही ना परा, ब्रह्म सत्य है जगत मिथ्या है। शंकरा आदि गुरु शंकराचार्य ने कहा है कि ब्रह्म ही सत्य है और जगत है, जगत जो मिथ्या है, संसार झूठ भी नहीं है और असत्य भी नहीं है, आभास तो होता है, माया द्वारा लक्षित किया गया है जो व्यक्ति को आकर्षित किया करता है। इसीलिए कबीरदास जी कहते हैं माया देख के जगत लुभाना। ये जगत के लोग जो है माया को देखकर उसमें लोभित हो जाते हैं और माया रूपी वस्तुओं को प्राप्त करके मेरे पास बहुत कुछ है। व्यक्ति घमंड को धारण कर लेता है, अहंकार को धारण कर लेता है। कबीरदास जी अंतिम पंक्तियों में बताने का प्रयास किया निर्भय, कहते हैं कि निर्भय वही व्यक्ति है, कुछ नहीं व्यापे, जो इस संसार में सांसारिकता से दूर दूर रहता है, कुछ अर्जित नहीं करता है, कोई छल कपट नहीं करता, ऐसा व्यक्ति निर्भय होता है, उसके अंदर कोई डर नहीं होता है। इस बात की पुष्टि अब कबीर अपने को ईश्वर भक्ति में दीवाना मानते हैं और कहते हैं कि मैं ईश्वर का दीवाना दीवाना हूँ, ईश्वर के प्रेम में लिप्त हूँ। मैं ये बात कहता हूँ जिसपे माया लिप्त नहीं होती, वो व्यक्ति निर्भय होता है, जिसके अंदर संचय की वृत्ति नहीं होती है, वो निर्भय होता है। कबीर इस बात की पुष्टि करते हैं। ये दूसरी पंक्तियों में हम देखेंगे, कबीर दास जी दूसरी पंक्तियों में संसार के जो बाह्य आडंबर हैं, उसे, उससे सजग रहने की सलाह देते हैं और कहते हैं कि दूसरे पंक्तियों में कहते हैं, सांच कहीं तो मारन धावे, झूठे जग पतियाना। पतियाना शब्द का अर्थ होता है विश्वास। कहते हैं, सांच कहीं सांच कहीं तो मारन धावे, झूठे जग पतियाना। अगर आप सच कहेंगे तो लोग मारने दौड़ाएँगे। सच कहने पे लोग मारने दौड़ाते हैं, अगर उसकी झूठी प्रशंसा करेंगे तो लोग आप पे विश्वास कहेंगे। सच बोलना भी कहीं कहीं कठिन हो जाता है, सत्य बोलना भी। अगर किसी चोर को आपने चोर कह दिया तो उसे सबसे आपको दौड़ा लेगा, जबकि वो उसका वास्तविक गुण है। सच को स्वीकार करना बड़ा मुश्किल है। ईश्वर का नाम सही है, लेकिन आप अगर गलत जगह प्रयोग कर लिए, सत्य बात कह दिए, अगर कहीं शुभ कार्य हो रहा है, अगर आप जाके कह दिए राम नाम सत्य है, कहीं विवाह समारोह हो रहा है, फिर देखिए आपकी दिशा और दशा किस तरह परिवर्तित हो जाता है। कबीरदास जी कहते हैं, सांच कहीं तो मारन दावे, झूठे जगपति आना। सच कहने पे दुनिया का एक स्वभाव है, लोग मारने दौड़ा लेते हैं और झूठ पे लोग विश्वास करते हैं। कबीरदास जी कहते हैं अगली पंक्तियों में, नेमी देखा धर्मी देखा प्रातः कर स्नाना। कबीरदास जी कहते हैं संसार में मैंने बहुत सारे लोगों को देखा जो नियम और व्रत का पालन करते हैं, प्रातः उठ के स्नान करते हैं, आत्म मारी पाखन ही पूजे, पाखन मैंने पहाड़ होता है। कहते हैं अपने अंदर बैठा हुआ ईश्वर को लोग मार देते हैं। अंतरात्मा ईश्वर का अंश, ईश्वर अंश जीव अविनाशी। हमारी आत्मा जो है ईश्वर का ही अंश है। आत्मा छोटा, परमात्मा परम माने बड़ा, ईश्वर बड़ा आत्मा है, हम छोटी आत्मा उसी के अंश है। ईश्वर अंश जीव अविनाशी, ईश्वर का अंश है जीव, अविनाशी है, कभी समाप्त नहीं होने वाला। शरीर मरता है जबकि आत्मा नहीं मरती है। गीता में बताया था वासान जीर्णानि यथा विहाय, जिस तरह वस्त्र पुराना हो जाता है और हम नवीन वस्त्र को धारण करते हैं, उसी प्रकार आत्मा भी पुराने शरीर को छोड़कर नई वस्त्र को, नई शरीर को धारण करती। कबीरदास जी कहते हैं आत्म लोग अपनी अंतरात्मा की बात, आप कोई भी काम करने जाएं, गलत से गलत, सही से सही, आपकी अंतरात्मा एक बार रोकेगी जरूर। आप अगर नहीं पढ़ना चाहते हैं तो एक बार अंतरात्मा कहती नहीं पढ़ना चाहिए, लेकिन मन और आत्मा में लड़ाई होती है। अगर जीत आत्मा की हो गई तो आप जीत गए, अगर जीत मन की हुई तो आप हार गए। कहते हैं आत्म मारी पाखनी पूजे, अंतर बैठा हुआ ईश्वर को लोग मार देते हैं और पत्थरों में ईश्वर को ढूंढते हैं, उनमें कुछ नहीं ज्ञाना। कहते हैं ऐसे लोगों में किसी भी प्रकार का ज्ञान नहीं है। कबीरदास आगे पंक्तियों में कहते हैं बहुतक देखा तीर औलिया, बहुतक देखा पीर औलिया, पढ़ी किताब कुराना। इस्लाम धर्म के लोगों को कहते हैं कि मैंने इस्लाम धर्म के धर्म गुरुओं को देखा, पीर औलिया को देखा, धर्म गुरु हैं जो उनके, जो किताब और कुरान की बातें तो करते हैं, लेकिन उनके अंदर कुछ प्रकार का ज्ञान नहीं होता है। दूसरों को उपाय बताते हैं अपने, कहें मुरीद तबदीर बतावें, मुरीद मतलब उपाय, तबदीर अपने शिष्यों को बताते हैं। दूसरे अपने शिष्यों को उस पर अमल करके बताते हैं जो उनमें नहीं ज्ञान और स्वयं में नहीं उन्हें ज्ञान होता है। हिंदू धर्म के अनुयायियों को कहते हैं जो योग को धारण करते हैं, आसन मारे डिम्ब धर बैठे, आसन मार के डिम्ब पूर्वक, आसन में ध्यान पूर्वक बैठ के और मन में बहुत गुमान करते हैं कि मैं बहुत बड़ा तपस्वी हूँ, मैं बहुत बड़ा संन्यासी हूँ। कहते हैं पीपर पाथर पूजन लगे तीर्थ गर्भ गुमाना, पीपर पत्थर के बने ईश्वर में ढूंढते हैं, अंतर बैठे ईश्वर को भूल जाते हैं। तीर्थ गर्भ बुलाना, तीर्थों में जाकर अपने स्वयं को भूल जाते हैं। ऐसी जगहों पे ईश्वर को ढूँढने का प्रयास करते हैं जबकि ईश्वर उनके पास ही मौजूद होता है। कहते भाई आडंबरों की एक पराकाष्ठा, टोपी पहरे महिला पह, टोपी पहरे माला पहरे छाप तिलक अनुमाना। कुछ धर्म अनुयायी हैं जो टोपी पहन के दिखावा करते हैं, माला पहन के छाप तिलक लगाकर ईश्वर का तक पहुँचने का ढोंग कहते हैं। कहते हैं साखी शब्द सब गावत भूले, आत्म खबर न जाना। साखी शब्द जो ऊँची ऊँची बातें इन्होंने अपनी साखी शब्द रमैनी में किया है, कहते हैं उस बातों को भूल जाते हैं, आत्म खबर अपनी अंतरात्मा की खबर के बारे में नहीं जानते हैं। हिंदू कहे मोहि राम प्यारा, तुर्क कहे रहीमाना। हिंदू कहते हैं कि मुझे राम प्रिय है, इस्लाम के लोग कहते हैं मुझे तुर्क जो होते हैं, इस्लाम के लोग कहते हैं रहीम मेरा ईश्वर है। कहते हैं आपस में दो लड़ लड़ मुए मर्म कहो नहीं जाना। कहते हैं आपस में दोनों लड़ लड़ के मर जाते हैं और ईश्वर के अस, असली स्वरूप को नहीं जानते हैं। कहते कुछ धर्म गुरु होते हैं घर घर मंत्र जाके ईश्वर को शिष्य बनाते हैं, उपदेश देते हैं, उनके अंदर महिमा का अभिमान होता है कि मैं बड़ा संन्यासी हूँ, बड़ा त्यागी हूँ, बड़ा योगी और बैरागी हूँ। कहते हैं ऐसे लोग गुरु सहित शिष्य सब बूढ़े अंतकाल पछताना। ऐसे जो है गुरु शिष्य के साथ डूब जाएँगे इस संसार में और अंतकाल उन्हें पछताना पड़ेगा। अंतिम पंक्तियों में कबीरदास जी कहते हैं, कबीर कहें कबीर सुनो भाई संतो, ये सब भर्म बुलाना। कहते हैं कबीरदास अंतिम पंक्तियों में जो इस प्रकार की सांसारिक बातें हैं जो भ्रम में डालने वाली है, आप भूल जाएँ। केतिक कहो, मैंने कितनी बार कहा हूँ, नहीं माने लोग, नहीं मानते हैं, सहजे सहज समाना। ईश्वर को प्राप्त करना कोई कठिन नहीं है, कोई साधना की जरूरत नहीं है, कोई मंदिर जाने की जरूरत नहीं है, ईश्वर सहज रूप से मिल सकता है। नाइन्थ के क्लास के पाठ्यक्रम में उन्होंने बताया भी है, खोजी हुए तो तुरते मिले, पल भर की तलाश में, हर श्वासों की श्वास में अगर खोजी हुए तो मैं तुरंत मिल जाता, हर सांसों में जो स्वर निकला ईश्वर, ये स्वर जो है वही ईश्वर है। कबीरदास ने इन पंक्तियों में बताने की कोशिश की है। दो पंक्तियों के माध्यम से आपने देखा, प्रथम पंक्तियों में ईश्वर के स्वरूप की बातें करते हैं और दूसरी पंक्तियों के माध्यम से कबीरदास जी जो बाह्य आडंबरों को रोकने का प्रयास करते हैं। छोटी जो कविता का ये पद था, दो पद था, और आशा है कि आप सभी को समझ में आया होगा। और जो भी आपको जो है न समझ में आया उसे टिप्पणी के माध्यम से आप इस पर कमेंट कर सकते हैं, आप इसे पूछ सकते हैं।